शहजाद पूनावाला जी, आप ही से शुरुआत कर रही हूं। ऐसी क्या मजबूरी है या ऐसी क्या मुश्किल आप लोगों के सामने आन पड़ी है कि अब प्रत्याशी अपनी जाति तो छोड़िए, अपनी पत्नी की जाति को उजागर कर रहे हैं और श्योरिटी से बता रहे हैं कि कैसे वो रूठती है तो मैं मनाता हूं, आपको भी मना लूंगा।
देखिए, सबसे पहले तो मजबूरी हमारी है। उत्तर प्रदेश में जहां से प्रथम परिवार का उद्गम हुआ है उनके राजनीतिक करियर का, वहां पर अमेठी रायबरेली में टिकट देने से कतरा रहे हैं। अखिलेश जी और राहुल जी दोनों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, ना अखिलेश जी चुनाव लड़ पा रहे हैं ना राहुल जी चुनाव लड़ पा रहे हैं। हम दिक्कत में हैं। चलिए बाकी सब छोड़ दीजिए, आप ही का जो अभी दो दिन पहले IndiatV का सर्वे आया है, ओपिनियन पोल आया है, तो उसमें तो तीन सौ तिरानवे, थ्री नाइन्टी थ्री सीट्स हमारे एनडीए के गठबंधन को आपने दिया है। और ऐसे दस ऐसे सर्वे देख ले तो एवरेज 360 टू 400 है एनडीए के लिए, और सभी जगह पर बताया जा रहा है 46 टू 52 परसेंट वोट है। और हम घबराए हुए हैं। तो मैं कह रहा हूं कि आपने क्योंकि एक समाज की बात की तो क्षत्रिय समाज सबसे ज्यादा कहाँ योगदान देता है, सैनिकों के रूप में, सुरक्षा बल के रूप में। ये सुनिए क्या कहती है सुप्रिया श्रीनेत।
नहीं, मैं इस पे कोई राजनीति नहीं करना चाहती हूँ। मुझे लगता है इसकी बिल्कुल गहन जांच होनी चाहिए और उन सब लोग जो शहीद हुए, अ, हमारे सुरक्षाकर्मी भी अ, कुछ घायल हुए, अ, उन सब।
ये नक्सली जो मारे गए, नक्सली को शहीद बोल रही है, और ये इकलौता ऐसा उदाहरण नहीं है। वो कह रही है गहरी जांच होनी चाहिए उन सुरक्षा बलों के बारे में जो क्षत्रिय भी होते हैं, जो जाट समाज से भी होते हैं, उनसे पूछे एक बार। जनरल बिपिन रावत जो देश की शान आन बान, सीडीएस प्रथम, और वो अगर आप देखना चाहते हैं तो क्षत्रिय समाज से ही थे, गढ़वाली ठाकुर थे, उनके बारे में सड़क का गुंडा और शहीद नक्सली होते हैं।
हम्म
अरे भाई बताइए कि योगी आदित्यनाथ जी, हालांकि महंत की कोई जाति नहीं होती, पर इसी योगी आदित्यनाथ जी को कांग्रेस ने क्या-क्या गाली दी है और उनके जाति विशेष पे सूचक करते हुए गालियां दी है। और इसके अलावा आप बताइए ना कि जिस प्रकार से बार-बार इस समाज को अपमानित करने के लिए क्या किया इन्होंने टेक्स्ट बुक्स में, किसको महान बताया, उन मुगलों को।
हम्म
तो मुझे लगता है कि कम से कम कांग्रेस पार्टी इस पर लेक्चर ना दे, हमें केवल इतना बता दे कि अगर हम लोग घबराए हुए हैं तो आतंकियों के सहारे के साथ आज खड़े हैं कांग्रेस पार्टी।
नहीं, कांग्रेस लेक्चर नहीं दे रही है, बात यह है शहजाद पूनावाला जी, शहजाद पूनावाला जी, एक सेकंड, शहजाद पूनावाला जी, आपके अपने नेता क्यों जरूरत पड़ रही है कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को महाराणा प्रताप की बात करनी पड़ रही है, राजनाथ सिंह को इमोशनल अपील करनी पड़ रही है और अरुण गोविल को यह तक बता देना पड़ रहा है कि मेरी पत्नी जो ठकुराइन रूप दिखाती है गुस्सा होकर, जब मैं उन्हें मना लेता हूं तो मैं आपको भी मना लूंगा, यानी नाराजगी है?
आज जेएम नहीं, कांग्रेस ही कह रही है, ये कांग्रेस ही कह रही है, ये कांग्रेस ही कह रही है। जी। अच्छा, तो मैं कोर्ट के ऊपर जब मेरी सुविधा हो तो मैं अपने आप को उच्च कोटि का कौल ब्राह्मण बता दूं और फिर समाज में जाकर कास्ट के नाम पर वो जो है विभाजन करूं, तब तो वो ठीक है। परंतु कोई व्यक्ति अपने घर के परिवार के बारे में बताता है तो वो गलत है। अगर आदित्यनाथ जी, योगी आदित्यनाथ जी महाराणा प्रताप का उदाहरण देते तब तो वो गलत हो जाता है, पर ये लोग औरंगजेब के लिए मातम करते हैं और औरंगजेब के जनाजे पर चला जाते हैं, चले जाते हैं, वो तो ठीक है। तो मुझे बताइए, हमारे देश के आदर्श है महाराणा प्रताप, उनकी बात नहीं होगी तो क्या औरंगजेब की बात होगी, क्या बाबर की बात होगी? और मैं एक ही सवाल पूछना चाहता हूं, इनके कई नेताओं ने औरंगजेब के यहां पर जाकर सिजदा किया है, इनसे बोलिए कि औरंगजेब का खंडन करें, इनसे बोलिए इनके जो बड़े नेता है एस टी हसन साहब, उन्होंने तो औरंगजेब की पैरवी की है, हम महाराणा प्रताप वाले हैं, ये औरंगजेब वाले हैं। और जो सवाल मैंने मूल पूछा है, जनरल बिपिन रावत जी को सड़क का गुंडा कहना, ये क्षत्रिय समाज का सम्मान था या अपमान था, ये बता दीजिए।
आपके सारे सवाल ठीक हैं, लेकिन देखिए आप औरंगजेब तक चले गए, आप जनरल बिपिन रावत तक चले गए, लेकिन इस बात का जवाब आपने अभी भी नहीं दिया कि आपके नेताओं को आपके नेताओं को एक एक करके क्यों अपनी जाति बतानी पड़ रही है?
हाँ, क्यों नहीं जाएंगे? आपने समाज को इन्वोक किया। हम्म।
आप तो नहीं करते ना जाति की पॉलिटिक्स, तो क्यों इनकी पिच पर खेलने को तैयार है?
आ, एक सेकेंड, हम अगर कहते हैं कि कोई फलाना समाज से वो अपने आप को बताते हैं, गर्व महसूस करते हैं, तो ये तो सबको करने का अधिकार है। मैंने तो कहा ना कि गौल ब्राह्मण अपने आप को बताने वाले फिर कहते हैं कि राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाएंगे, फिर कहते हैं कि मंदिर में जाते जो लोग हैं वो महिलाओं को छेड़ते हैं, ये किस प्रकार से हैं?
ठीक,
और दूसरी बात, बाकी सब छोड़ दीजिए, बाकी सब छोड़ दीजिए, मैं तो कह रहा हूं कि सबसे बड़े आदर्श प्रभु श्री राम का अस्तित्व नहीं, ये कहने वाली कांग्रेस पार्टी आज इस विषय पर कम से कम ना बोले।
यानी नाराजगी नहीं है
देखिए, कांग्रेस पार्टी यहां पर इस डिबेट में नहीं है, पर कांग्रेस पार्टी को पूछा जाना चाहिए कि जो प्रभु श्री राम के अस्तित्व को नकारते हैं, कहते हैं राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा आरएसएस बीजेपी इवेंट है, और राम गोपाल यादव जी ने भी कहा,
प्रभु, लेकिन और उन्हीं का किरदार निभाने वाले प्रभु श्री राम की छवि को पर्दे पर उकेरने वाले शहजाद पूनावाला जी जब कहेंगे, क्षत्रिय समाज को याद करेंगे और बताएंगे अपना, अपनी बीवी के बहाने कास्ट को बताने की कोशिश करेंगे तो पूछा तो जाएगा ना आपसे।
नहीं मुझे बताइए एक सेकेंड,
अच्छा बताइए, वो किसको मनाने की बात कर रहे हैं कि मैं आपको भी मना लूंगा? कोई तो नाराज होगा ना।
अरे मैंने उनका बयान सुना नहीं, आप फिर से चलाइए क्योंकि मैंने वो सच में बयान नहीं सुना और किस कॉन्टेक्स्ट में आप बोल रहे हैं मुझे नहीं पता, पर मैं इनसे पूछना चाहता हूं, ये गाजियाबाद के संदर्भ में बोल रहे हैं ना, कांग्रेस का प्रत्याशी, इनका ज्वाइंट प्रत्याशी कौन है?
ठीक है, आइए, चलिए आइए प्रोफेसर।
इनका ज्वाइंट प्रत्याशी कौन है बताइए आप? डॉली शर्मा।
हम्म,
तो डॉली शर्मा कहां से है, कौन से समाज से है? अगर समाज में ही बांट के देखना है तो, तो वो डॉली शर्मा कहां से? और बिहार में सुनिए एक बात, बिहार में तो तीन साढ़े तीन फीसद क्षत्रिय समाज की आबादी है या उतनी ही है, हमने उससे कहीं ज्यादा टिकट दिया है।
आठ सीटों पर सिर्फ मुरादाबाद से ही क्षत्रिय समाज को आपने मैदान में उतारा है।
तो मैं, मैं नहीं नहीं ये ये फैक्ट नहीं है, ये गलत फैक्ट आप कह रही है। उसके अलावा भी कई सीटों से भाई धामी जी, योगी आदित्यनाथ जी, योगी आदित्यनाथ जी मुख्यमंत्री, धामी जी क्या है?
आठ सीटें नहीं नहीं, आठ सीटें अभी जो पहले फेज की सीटें हैं, पहले पहले मैं पहले फेज की बात कर रही हूँ शहजाद, मैं पहले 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 फेज की बात कर रही हूँ।
नहीं एक सेकंड, आप प्रतिनिधित्व की बात कर रहे हैं ना,
आठ सीटें जहां मुरादाबाद से सर्वेश सिंह मुझे नजर आते हैं और किसी सीट पर नजर नहीं आता।
एक सेकंड प्राची जी, एक वाक्य, केवल एक वाक्य, केवल एक वाक्य, आप क्योंकि प्रतिनिधित्व की बात कर रही हैं, मुझे बताइए धामी जी कौन है और योगी आदित्यनाथ जी कौन है?
अब मैं थोड़ा आगे बढ़ जाऊं। हाँ, मैंने तो इनकार नहीं किया ना, मैं तो कैंडिडेट्स जो आपने आठ सीटों पर उतारा है।
बस। तो जिन लोगों ने जिन लोगों ने प्रभु श्री राम के अस्तित्व को नकारा वो कम से कम लेक्चर ना दे और ये बताए कि क्षत्रिय समाज का अपमान करने वाले लोग जो जनरल बिपिन रावत को सड़क का गुंडा बोलते हैं, उस पर कांग्रेस का स्टैंड क्या है?
ठीक है, आइए धर्मेंद्र यादव जी, ठीक है, ठीक, धर्मेंद्र यादव जी, धर्मेंद्र।